अब आपको jharkhand की परेशानी बता देते हैं कि बिजली बिल भरने में jharkhand वासियों को परेशानी हो रही है। jharkhand के बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक परेशानी भरी खबर है। राज्य भर में ए टी पी मशीन को एजेंसी ने बिना किसी पूर्व सूचना के बंद कर दिया है। विभाग ने एक एजेंसी को दूसरी व्यवस्था होने तक एक महीने का एक्सटेंशन दिया था, लेकिन एजेंसी ने एक महीने पहले ही अपना कामकाज समेट लिया और मशीन बंद कर दिया। अब बाकी आपको समस्या हो रही है तो होते रहे, विभाग को इससे मतलब है नहीं। देखिए रिपोर्ट।
jharkhand भर के विद्युत उपभोक्ता अगर बिजली बिल जमा करने ए टी पी मशीन पर जाएंगे तो उन्हें निराशा हाथ लगेगी। एजेंसी ने बिना किसी पूर्व सूचना के ही अट्ठाईस फरवरी को दिन के एक बजे से ही अपना कामकाज समेट लिया है। मशीन के एक ऑपरेटर ने बताया कि कंपनी से उन्हें एक एस एम एस प्राप्त हुआ, जिसके मुताबिक एक बजे के बाद पब्लिक से कोई बिल रिसीव नहीं करना है।
ए टी पी का मैसेज आया था, वन पी एम के बाद सिस्टम जो है अंडर अंडर मेंटेनेंस में रहेगा सर, ये पे रहेगा वन पी एम से पहले।
तो मतलब क्या है कि हिसाब किताब आज तक कर दें कंप्लीट।
नहीं सर, मतलब बोला गया हम लोग का अंडर प्रोसेसिंग रहेगा, आपका सिस्टम एक बजे के बाद है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग को डी सी आर निकालना था, रिपोर्ट निकालना था, हम लोग D C R report, summary report, cash जो होता है उसको सबमिट कर दिए हम लोग।
जे बी वी एन एल ने मौजूदा एजेंसी को पिछली पच्चीस तारीख को ही एक महीने का एक्सटेंशन दिया था, मतलब इकतीस मार्च तक इस एजेंसी को कामकाज करते रहना था, मगर अट्ठाईस फरवरी को ही एजेंसी ने अपना कामकाज समेट लिया। विभाग का कहना है कि अगली व्यवस्था होने तक बिजली ऑफिस में बिल जमा ले लिया जाएगा, मतलब मैन्युअली।
इसके बाद जो ये ऑर्डर ऑर्डर हुआ है अपना जी एम रेवेन्यू से बात हो रहा है मेरा, जी एम रेवेन्यू से बात हो रहा है, ठीक है ना।
तो नया नया एजेंसी आएगा क्या?
हाँ हाँ हाँ, जी एम रेवेन्यू
तो अभी जब तक नहीं होता है तो क्या व्यवस्था रहेगी?
अब उसमें G M revenue G M revenue से बात कर रहे हैं उसमें, ठीक है ना।
एजेंसी का कहना है कि पिछले साल भी उन्हें एक साल का एक्सटेंशन मिला था। एक महीने का एक्सटेंशन उनके लिए बेमानी है, क्योंकि एक महीने के लिए सर्वर किराए पर मिलना बहुत महंगा पड़ता है। इस कारण पुरानी एजेंसी के लिए काम करना संभव नहीं रहा। खामियाजा तो जनता भुगतेगी जब लंबी लंबी लाइन लगकर लोगों को बिजली बिल जमा करना पड़ेगा। news eleven Bharat के लिए कैमरा पर्सन देवाशीष के साथ शाहनवाज अख्तर की रिपोर्ट।
सहयोगी शाहनवाज हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शाहनवाज, समस्या क्या है? मतलब एक महीने का टाइम तो दिया गया था, फिर अचानक से ये हुआ क्या है? किस तरीके से बोरियां भी इस तरह समेट लिया गया है? ज्यादा जानकारी इसमें क्या है, क्या समझ में आ रहा है आप इसको देख रहे हैं तो? शाहनवाज।
क्या आवाज पहुंच रही है शाहनवाज?
जी, ये जो ए टी पी मशीन है jharkhand में जितनी भी, वो सिफियास कंपनी की लगातार चल रही थी और इस मशीन में बाकायदा पेमेंट रिसीव किया जाता था।
अच्छा,
लेकिन अट्ठाईस फरवरी के एक बजे दिन के बाद से सिफियास ने अपनी तमाम ए टी पी मशीन को विड्रॉ कर लिया है, बंद कर दिया है, अब सर्विसेज को विड्रॉ कर लिया है। अब जाहिर है jharkhand में जितना जितना भी बिल बकाया लेकर के लोग जाएंगे वो बंद पाएंगे मशीन को, और इस मशीन के बंद हो जाने के बाद विभाग ने ये व्यवस्था की है कि पुरानी जो पद्धति थी यहाँ पर रसीद जो है मैनुअली कटती थी, अब जब तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं होती है ये मैनुअली बिल जमा करने का सिस्टम रहेगा। ये तो एक सिस्टम की बात हुई, लेकिन सबसे ताज्जुब की बात यह है कि कोई पूर्व सूचना नहीं, कोई अखबार में नोटिस नहीं, कोई जानकारी नहीं कि कोई कंपनी अपना सेवा विड्रॉ करने जा रही है, बंद करने जा रही है। लिहाजा अब जो लोग वहां पर बिल पे करने जाएंगे वो निराश लौटेंगे। बहुत सारे लोगों को ये नहीं मालूम है कि काउंटर पर बिल जमा होने का सिस्टम है, लिहाजा वो वापस घर लौटेंगे और जाहिर है बिल जमा नहीं होगा, रेवेन्यू का लॉस होगा। सरकार को या विभाग को चाहिए था कि कम से कम एक प्रायर नोटिस दे करके जनता को ये अवगत करा देना चाहिए कि ये बिल जो है आप ए टी पी में जमा करते थे वो अब काउंटर में जमा होगा, उसकी टाइमिंग ये होगी। ये एक लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है और मिसमैनेजमेंट भी है। मिसमैनेजमेंट इसलिए कि अब जो नई व्यवस्था होगी वो नई व्यवस्था नई कंपनी संभालेगी, नई व्यवस्था होगी, उसकी मशीन भी दूसरी होगी। ये सारी चीज़ें अब कब होंगी इसके बारे में भी कोई ठोस जानकारी नहीं है। हम लोगों ने बहुत कोशिश की, चूँकि लगातार ऑफिस बंद का आज भी बंद है, चूँकि महाशिवरात्रि का दिन है, तो अधिकारियों से संपर्क करने की कोशिश भी मैंने की, लेकिन कोई संपर्क नहीं साध पाए हम। और अधिकारियों ने कहा कि इसके बारे में व्यवस्था की जा रही है और किसी को घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, और हम पुरानी व्यवस्था के तहत जो मैनुअली काउंटर से रिसीव करते थे पेमेंट, वो हम अब रिसीव करेंगे जब तक कि वैकल्पिक व्यवस्था नहीं हो जाती है। अब रहा सवाल कि ऑनलाइन पेमेंट का भी एक विकल्प मौजूद है, और ये ऑनलाइन विकल्प जो है वेबसाइट पे के थ्रू जाके बाकायदा आप कर सकते थे, लेकिन उसमें परेशानी आ रही है कि अप टू डेट बिल वहाँ पर उपलब्ध नहीं है, तो आप जमा क्या करेंगे? अगर अप टू डेट बिल उपलब्ध नहीं है, आपको ये पता ही नहीं है कि आपके इस महीने का बिल कितना आया है, तो ये बिल आप जमा कैसे करेंगे? लगातार विद्युत विभाग जो जे वी एन एल के अंदर आता है, ये ये कोशिश रहती है कि पेमेंट लोग समय पे करें, रेवेन्यू का जो एक टारगेट है वो अचीव हो, लेकिन इस टारगेट को अचीव करने में फाइनल फाइनेंशियल ईयर के समाप्त होने के टाइम ये व्यवधान आना अपने आप में एक बहुत ही चिंताजनक बात है। जाहिर है एक बार फिर जे बी वी एन एल का जो फाइनेंशियल जो टारगेट है वो अचीव नहीं हो सकेगा। तो जब ऑनलाइन सिस्टम भी लचर है, अब तक अप टू डेट नहीं है, तो ऐसे में किसी कंपनी को की एजेंसी को जो अपना काम सही सही से कर रही थी, ये बदलने की क्या ज़रूरत थी, ये समझ की परे की बात है। बहरहाल कोई एक नई एजेंसी नई कंपनी से जे बी वी एन एल का करार की सूचना है और करार हो चुका है शायद, लेकिन अब तक बात फाइनल नहीं हुई है। तो पुरानी एजेंसी है सिफियाज, उसका कहना था कि हम एक महीने अगर सेवा अतिरिक्त देते हैं तो उसके लिए हमको एक सर्वर किराए पे लेना होगा और एक महीने के लिए सर्वर किराए पे लेना बहुत ही महंगा पड़ता है और ये फाइनेंशियल बोझ हम उठाने के काबिल नहीं हैं। आपको हम बताएं कि सिफियाज कंपनी को जे बी एन एल ने एक महीने यानी अट्ठाईस फरवरी से लेके इकतीस मार्च तक का एक्सटेंशन दिया था, लिखित में दिया था, निर्देश भी दिया था कि आप अपना काम ना छोड़ें जब तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था हम कर रहे हैं। लेकिन सिफियास ने अपना एक्सक्यूज़ दिया है और उसका एक्सक्यूज़ ये है कि उसको एक महीने के के लिए सर्वर कहीं से लेना बहुत महंगा सौदा होगा, लिहाजा उसने अट्ठाईस फरवरी को एक बजे दिन मैसेज किया तमाम ऑपरेटर्स को, और वो ऑपरेटर ने बाकायदा, जो आपने इस पैकेज में देखा भी होगा कि एक ऑपरेटर ने अपनी प्रतिक्रिया दी है हमें, उसने कहा है कि एक मैसेज आया है उसके पास, इसके मुताबिक ये कहा गया है कि एक बजे के बाद से सर्वर काम नहीं करेगा, लिहाजा अपना हिसाब किताब समेट कर फाइनली ऑफिस में जाके पेमेंट जमा कर दें। और उसके बाद क्या होगा, क्या उनको अगले दिन सेवा में आना है नहीं आना है, इसके बारे में कोई भी जानकारी उस देने में समर्थ नहीं था। लिहाजा मान के चलना चाहिए कि अब अगर कल सुबह से आप बिजली का बिल जमा करने ए टी पी मशीन पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको कोई नहीं मिलेगा। आपको करना ये होगा कि आप बिजली विभाग के पुराने काउंटर्स जो तीन चार साल पहले जैसे सिस्टम से आप जा कर के जमा करते थे बिल, वहाँ पर आपको एक लाइन लग करके धीरे धीरे, जो जानते ही हैं कि कर्मचारी अपने हिसाब से काम करते हैं, एक बिल जमा करने में कम से कम पंद्रह मिनट लगाते हैं, बीस मिनट लगाते हैं। लिहाजा एक फिर से इस ऑनलाइन दुनिया में आपको एक बार फिर पुराने प्रयोग के तौर धकेला जा रहा है। मैनुअल बिल काउंटर सिस्टम के हिसाब से आपको चलना पड़ेगा और ये कब तक चलना पड़ेगा इसके बारे में भी कोई श्योरिटी नहीं है, क्योंकि जे बी एन एल ने अभी तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था की है या नहीं की है, इसके बारे में भी कहीं कोई ठोस सूचना या जानकारी उपलब्ध नहीं।
बिल्कुल सही बात है। चलिए, बहुत शुक्रिया शाहनवाज इस तमाम जानकारी के लिए, इस तमाम चर्चा के लिए। तो शाहनवाज अख्तर हमारे साथ जुड़े हुए थे। देखिए, अब इंतजार लंबा रहने वाला है।
तैयारी कर लीजिए कि लाइन में हो सकता है आपको बिजली बिल जमा करने के लिए लगना पड़े।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।